अगर आप gardening की शुरुआत करना चाहते हैं तो बरसात में इन खूबसूरत फूलों वाले पौधों को लगाएँ, पूरा गार्डन एकदम भर जाएगा फूल से। तो चलिए फिर मैं आपको सारे फूल वाले पौधे दिखाता हूँ। काफ़ी लो मेंटेनेंस में चलते हैं, आप इन्हें एकदम अच्छे से लगा सकते हैं अपने गार्डन में। तो चैनल पर पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिएगा। पहले नंबर पे ये मधुमालती है, काफ़ी खूबसूरत देखने में लगती है, आप इसे लगा सकते हैं। बिना खाद दिए ये एकदम अच्छे से आपको फ्लावर देगी, साथ में ये महका देगी आपके पूरे गार्डन को। अगले नंबर पे ये खूबसूरत सा ये मधुकामनी है। मधुकामनी काफ़ी खूबसूरत लगती है और खूब महकती है। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ब्लूमिंग कर रही है मेरे गार्डन में। इसे भी आप लगा सकते हैं एकदम अच्छे से, लो मेंटेनेंस में चलती है। इसकी भी वीडियो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ, वो भी आप देख सकते हैं। देखिए फ्लावरिंग इसमें काफ़ी ज़्यादा हो रही है। अगर आप बिगनर हैं तो इस पौधे को ज़रूर ऐड करें अपने गार्डन में। अगले नंबर पे ये चांदनी का पौधा आता है। चांदनी भी आप लगा सकते हैं, खूब अच्छे से ब्लूमिंग करेगी इस समय। ये देखिए इसमें ब्लूमिंग स्टार्ट हो गई है, खूब सारी छोटी छोटी बर्ड बनने लगी है। पूरा पौधा एकदम भर के एकदम फ्लावर इसमें आएगा, आप इसे भी लगा सकते हैं। और उसके बाद ये देखिए खूबसूरत से ये पोर्टुलाका है, पोर्टुलाका भी आप लगा सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगती है। ये छोटी सी छोटी कटिंग भी इसकी लग जाती है, तो अगर आप बिगनर है तो इसे ज़रूर ऐड करें अपने गार्डन में। उसके बाद ये देखिए ये पर्सलिन है, पर्सलिन भी आप लगा सकते हो, इसमें भी काफ़ी अच्छे फ्लावर आते हैं। बरसात में अगर लगाएंगे तो पूरे साल आपके पास हो जाएंगे। और उसके बाद ये देखिए काफ़ी लो मेंटेनेंस में चलने वाले ये विंका है, बहुत ही खूबसूरत देखने में लगता है, काफ़ी ज़्यादा इसमें कलर और वैरायटी आती है। इसे भी आप लगा सकते हैं खूब अच्छे से और ये खूब ज़्यादा फ्लावर देगा आपको अगर आप इसे लगाएंगे। और उसके बाद अगर बरसात में रेन लिली ना हो तो आपका गार्डन तो पूरा ऑलमोस्ट खाली ही रहेगा, क्योंकि नाम ही इसका रेन लिली बरसाती में खिलती है, तो इसे आप ज़रूर ऐड करें। नर्सरी पे भी आप ला सकते हैं, आपको तीस से चालीस रुपये में इसका पौधा मिल जाएगा, वरना अगर आपके पास है तो उसी की एकदम अच्छे से केयर कर दें। ये देखिए इसमें फ्लावर है, सीड पॉट भी बनता है, अगर आप इसे छोड़ देंगे तो उससे भी आप ग्रो कर सकते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये ब्लूम हुआ है। और अगले नंबर पे ये गुड़हल है, गुड़हल भी आप लगा सकते हैं, ये भी खूब एकदम भर भर के फूल देता है बरसात में। आप चाहे तो इसे भी ऐड कर सकते हैं अपने गार्डन में, अगर बिगनर है तो ये आपके लिए एकदम बेस्ट है, आप इसे लगा सकते हैं। और उसके बाद ये सामने आप देख पा रहे होंगे ये रोज़ है, रोज़ को भी आप लगा सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छे से चलता है, आप इसे ग्रो कर सकते हैं बरसात में एकदम अच्छे से, ये खूब ज़्यादा आपको फ्लावर देगा।
और अगले नंबर पे ये बगुनवेलिया का है, काफ़ी खूबसूरत इसमें फ्लावर आता है, आप इसे लगा सकते हैं एकदम अच्छे से। सामने आप इसका फ्लावर देख पा रहे होंगे कितने अच्छे से ब्लूम हुआ है। सामने आप ये जो फ्लावर देख पा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा ये क्वांटिटी में खिला हुआ है। सामने देख पा रहे हैं ये मैक्सिकन पिटूनिया है जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इतना ज़्यादा इसमें सैकड़ों फूल आए हुए हैं जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसकी छोटी सी छोटी कटिंग आप लगा सकते हैं, सीड से भी ग्रो हो जाता है ये।